नमस्कार मित्रों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम यूथ कॉम्पीटिशन टाइम्स के हिंदी विषय की प्रश्नोत्तरी कर रहे हैं। इकाई तीन चल रही है। इकाई तीन में भक्तिकाल संबंधित प्रश्न हैं और अभी तक हमने भक्तिकाल के दस वीडियो अपलोड कर लिए हैं। 508 प्रश्नों तक हम बात कर चुके थे। अब हम 509वां प्रश्न पढ़ेंगे और इसके आगे और पढ़ने का प्रयास करेंगे। तो आइए चलिए, बिना समय व्यर्थ किए हम पढ़ना प्रारंभ करते हैं। गोस्वामी जी के पिता का नाम क्या था? गोस्वामी जी के पिता का नाम, गोस्वामी मतलब तुलसीदास जी के पिता का नाम क्या था? पिता का नाम उनके आत्माराम था और माता का नाम हुलसी बाई था। पत्नी का नाम रत्नावली था। गोस्वामी तुलसीदास के दीक्षा गुरु नरहरे नरहरियानंद तथा शिक्षा गुरु शेष सनातन थे। गोस्वामी जी का जन्म उत्तर प्रदेश के चित्रकूट ज़िले के राजापुर नामक गाँव में हुआ था। रामानंद ने किस पुस्तक में अपनी पूरी गुरु परंपरा का उल्लेख किया है? रामानंद ने अपनी रामार्चन पद्धति पर, रामार्चन पद्धति नामक पुस्तक में अपनी पूरी गुरु परंपरा का उल्लेख किया है। इनके गुरु का नाम राघवानंद था। इन्होंने रामावत संप्रदाय की स्थापना की थी। इनके द्वारा रचित प्रमुख ग्रंथ वैष्णव मताब्ज भास्कर, श्री रामार्चन पद्धति, योग चिंतामणि, राम रक्षा स्तोत्र, आनंद भाष्य आदि थे। अगला प्रश्न है, अष्टयाम नामक पुस्तक के में किसकी दिनचर्या का वर्णन है? अष्टयाम को रामाष्टयाम भी बोलते हैं और यह नाभादास की रचना है। राम जी की दिनचर्या का वर्णन है। अष्टयाम की रचना श्रृंगार और रसिक भावना को लेकर की गई है। नाभादास कृत भक्तमाल की रचना भक्तमाल की भाषा क्या है? नाभादास कृत भक्तमाल की भाषा क्या है? गोस्वामी तुलसीदास जी के समकालीन राम भक्ति शाखा के प्रमुख कवियों में नाभादास का नाम उल्लेखनीय है। नाभादास ने <clears throat> Bhaktamal सन पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में रचना ब्रजभाषा में की थी, अर्थात उत्तर हुआ बी, ब्रजभाषा इसकी भाषा है नाभादास कृत भक्तमाल की। नाभादास की अन्य रचना अष्टयाम तथा अष्टयाम अवधि भी है। दो प्रकार के अष्टयाम लिखे हैं इन्होंने, एक ब्रजभाषा में, एक अवधि में। नाभादास को संस्कृत काव्यशास्त्र तथा छंद शास्त्र का भी अच्छा ज्ञान था।
राम रक्षा स्तोत्र, राम रक्षा स्रोत रचना के लेखक कौन हैं? अभी हमने पढ़ा था, रामानंद जी हैं। राम रक्षा स्रोत के लेखक श्री स्वामी रामानंद हैं। रामानंद द्वारा रचित राम रक्षा स्रोत की सूचना काशी नागरी प्रचारणी सभा के खोज विवरण में दी गई है। स्वामी रामानंद संस्कृत के प्रकांड विद्वान थे। श्री रामार्चन पद्धति तथा वैष्णव मताब्ज भास्कर इनके अन्य प्रसिद्ध ग्रंथ हैं। कवि प्रिया, रसिक प्रिया, रामचंद्रिका, विज्ञान गीता आदि केशवदास की रचनाएँ हैं। नाभादास ने भक्तमाल की रचना की है। सत्यवती कथा और भरत मिलाप के लेखक ईश्वरदास हैं। ईश्वरदास का की रचना के बारे में सभी को पता है। सत्यवती कथा और भरत मिलाप उन्होंने लिखा है। कीरति भनित भूति भली सोई, अगला प्रश्न है, कीरति भनति भूति भली सोई, सुरसरी सम सब कह हित होई। तुलसीदास की इस पंक्ति में कौन सा काव्य प्रयोजन है? यह प्रयोजन है लोकमंगल की भावना का प्रयोजन। इस पंक्ति में गोस्वामी तुलसीदास जी की लोकमंगल की कामना करते हुए कहते हैं कीरति भनत भूति भली सोई, सुरसरी सम कह हित हो, कह हित होई, सुरसरी सम सब कह हित होई। अगला प्रश्न है, मैं पुनि निज गुरु सन सुनि कथा सो सू कर खेत, यह कथन किस कवि का है? यह कथन तुलसीदास जी का है। तुलसीदास जी ने अपने गुरु के प्रति समर्पित करते हुए सोरो क्षेत्र का वर्णन किया है, जो वर्तमान में एटा जनपद में गंगा जी के समीप स्थित है, जिससे यह सिद्ध होता है कि तुलसीदास सूरों के निवा, सोरों के निवासी थे। रामचरितमानस, अगला प्रश्न है, रामचरितमानस के ज्ञानदीपक प्रसंग किस कांड में वर्णित हैं? ज्ञानदीपक प्रसिद्ध प्रसंग जो है वो उत्तरकांड में वर्णित है। तुलसीदास कृत रामचरितमानस रामकथा पर आधारित महाकाव्य है। इसकी रचना अवधी भाषा में तथा दोहा चौपाई शैली में हुई है। अगला प्रश्न है, तुलसीदास द्वारा शारीरिक पीड़ा से मुक्ति हेतु गद्य जो लिखा गया ग्रंथ है वो कौन सा है? सबको पता है, हनुमान बाहुक इनका वह ग्रंथ है जिन, जिन्होंने, जिसके लिए शारीरिक पीड़ा जो हुई थी उनको, उसके निवारण के लिए उन्होंने लिखा था। बरवै रामायण की रचना तुलसी ने अपने मित्र रहीम के आग्रह पर की थी। विनय पत्रिका की रचना कलिकाल से मुक्ति पाने के लिए की गई थी। अगला प्रश्न है, रामचरित मानस से किस संवाद का संबंध नहीं है? शिव पार्वती संवाद तो है, याज्ञवल्क्य भारद्वाज भी है, काकभूषुंडी गरुड़ है, राम सीता संवाद नहीं है।
इसकी जगह पे एक और कौन सा संवाद है वो हमें पढ़ लेना चाहिए। वो है तुलसी संवाद और संत समाज का संवाद है। ये उसका वो है, उत्तर है, राम सीता संवाद नहीं है। अगला प्रश्न है, मैं नारी अपावन प्रभु जग पावन, रावण रिपु जन सुखदाई, राजीव विलोचन भव भय मोचन, पाही पाही सर नहीं आई। रामचरितमानस की उक्त चौपाई में व्यक्त विचार किस पात्र के हैं? <clears throat> यह विचार हैं अहिल्या जी के। मैं नारी पावन प्रभु जग पावन, रावण रिपुजन सुखदाई, राजीव विलोचन भव भय मोचन, पाही पाही सर नहीं आई। राजीव विलोचन भव भय मोचन, पाही पाही सर नहीं आई। रामचरितमानस की उक्त छंद में व्यक्ति विचार जो हैं अहिल्या ने व्यक्त किए हैं। जब भगवान श्री राम अपने पत्नी सीता व अनुज लक्ष्मण के साथ चौदह वर्षों का वनवास हेतु वन गए थे, उस समय भगवान श्री राम ने श्रापित अहिल्या को कि अपने पवित्र चरणों से छूकर उन्हें मानव जीवन दिया था। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस नामक महाकाव्य की रचना शैली क्या है? दोहा चौपाई शैली है। अवधि और ब्रजभाषा दोनों में रचना करने वाले कवि हैं। कौन हैं? तुलसीदास हैं, सूरदास नहीं है, घनानंद नहीं है। <clears throat> तुलसीदास की किस रचना का संबंध ज्योतिष संबंधित है, यह हमें पता होना चाहिए। रामाज्ञा प्रश्न प्रश्नावली जो है वो ज्योतिष ग्रंथ है। रामाज्ञा प्रश्नावली का संबंध ज्योतिष से है। गोस्वामी तुलसीदास 1532 से 1623 ईस्वी की रचना तथा उस संबंध में रचना की विषय वस्तु है। रामलला नहछू संस्कारों पर स्त्री गीत अर्थात सोहर भगवान राम के जन्म के समय से संबंधित है। जानकी मंगल है भगवान राम सीता के विवाह का वर्णन। हनुमान बाहुक है, बाहु पीड़ा से मुक्ति हेतु हनुमान जी की स्तुति की गई है। अगला प्रश्न है, तुलसीदास की किस रचना में संत महंतों का लक्षण वर्णित है? वैराग्य संदीपनी संतों और महंतों के लक्षण पर वर्णित हैं इसमें। अगला प्रश्न है, रामाज्ञा प्रश्न जो है वो ज्योतिष संबंधित रचना है। पार्वती मंगल जो है पार्वती और शिव जी के विवाह का वर्णन, जानकी मंगल में राम और सीता जी की वर्णन विवाह का वर्णन है। अगला प्रश्न है, तुलसीदास के गुरु कौन थे? नरहरियानंद थे और उनके शिक्षा गुरु शेष सनातन थे। अगला प्रश्न है, वरभय रामायण किसकी रचना है? तुलसीदास जी की रचना है। यह रहीम के कहने पर इन्होंने लिखी थी। साहित्य लहरी सूरदास की है, रास पंचाध्यायी नंददास की है, विज्ञान गीता केशवदास की है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी रचना तुलसीदास जी की है?
कृष्ण गीतावली इनकी रचना है। राम ध्यान मंजरी आपको पता होगा स्वामी अग्रदास की है। श्री रामार्चन पद्धति रामा, रामानंद जी की है। शिव सिंह सेंगर ने राम सतसई को तुलसीदास की रचना बताया है, लेकिन यहाँ पर कृष्ण गीतावली उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, कबीर कानी राखी नहीं वर्णाश्रम सट दर्शनी किसने कहा है? यह कहा है नाभादास ने। भक्तमाल में यह कहा है उन्होंने। भक्तमाल की रचना पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में की थी नाभादास ने। यह एक जीवनी परक ग्रंथ है। इसमें, इसी में कबीर के संदर्भ में कहते हैं, कबीर कानी राखी नहीं वर्णाश्रम सट दर्शनी। नाभादास तुलसी के संदर्भ में भी कहते हैं, कलिकुटिल जीव निस्तारही वाल्मीकि तुलसी भयो। कलिकाल का वाल्मीकि उन्होंने तुलसी को कहा है नाभादास ने। प्रियादास ने भक्तमाल की टीका लिखी थी। यह बहुत महत्वपूर्ण है कि भक्तमाल तो नाभादास ने लिखा, लेकिन भक्तमाल पर टीका किसने लिखी थी? वह है प्रियादास। अगला प्रश्न है, गोस्वामी तुलसीदास की रचना का सही क्रम लिखिए। सही क्रम रामचरितमानस के बाद में दोहावली, दोहावली के बाद गीतावली, फिर विनय पत्रिका अंतिम रचना है। गोस्वामी तुलसीदास जी का समय 1532 से 1623 अर्थात इक्यानवे वर्ष के आसपास इनका आयु रही। रचनाओं का सही अनुक्रम है रामचरितमानस, दोहावली, गीतावली, विनय पत्रिका। डॉक्टर उदय भानु सिंह के अनुसार इनकी रचनाओं का क्रम पढ़ लेते हैं हम। वैराग्य संदीपनी सोलह सौ छब्बीस सत्ताईस विक्रम संवत है, पूरी रचना विक्रम संवत पर है। वैराग्य संदीपनी सोलह सौ छब्बीस सत्ताईस, रामाज्ञा प्रश्न सोलह सौ सत्ताईस अट्ठाईस, रामलला नहछू अट्ठाईस उनतीस, सोलह सौ अट्ठाईस उनतीस, जानकी मंगल सोलह सौ उनतीस से तीस, रामचरितमानस सोलह सौ इकतीस, पार्वती मंगल सोलह सौ तिरतालीस, कृष्ण गीतावली सोलह सौ तिरतालीस से साठ, गीतावली जो है 1630 से 1670 तक, विनय पत्रिका है 1631 से सोलह सौ उन्यासी, दोहावली 1626 से 1680, बरवै रामायण 1630 से 1680, कवितावली या कवितावली या हनुमान बाहुक, इसी का अंश है हनुमान बाहुक कवितावली में 1631 से 1680, अर्थात पहली रचना वैराग्य संदीपनी, अंतिम रचना कवितावली। बीच में रामचरितमानस का समय याद रखिएगा 1631 संवत। गोस्वामी तुलसीदास की अंतिम रचना कौन सी है? इसमें हनुमान बाहुक दिया है तो हनुमान बाहुक ही होगी, क्योंकि अगर अकेला गीतावली दिया जाता तो गीतावली, कवितावली दिया जाता तो कवितावली उत्तर लगाया जाता। हनुमान बाहुक इसी के अंतर्गत अंतिम रचना मानी जाती है, क्योंकि इसी के बाद वे अपने गोलोक धाम चले गए थे। जीवन के अंतिम समय में जब तुलसीदास जी की भुजाओं में असहनीय पीड़ा हो रही थी, तब उससे मुक्ति के लिए गोस्वामी जी ने इसकी रचना की। हनुमान बाहुक कवितावली या कवितावली कवितावली में संग्रहित है। यह ब्रजभाषा में तथा कवित्त या एवं छप्पय छंदों में रचित है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी रचना अवधी भाषा की नहीं है? अवधी भाषा की रचना कौन सी नहीं है? अब हमें पता है कि उन्होंने दो भाषाओं में लिखा है, एक तो ब्रज भाषा में, एक अवधी भाषा में। अवधी भाषा में जो है, ब्रज भाषा का एक जो लक्षण है, उनकी रचनाओं में छह रचनाएँ हैं ब्रज भाषा में। उनके अंतिम अक्षर जो हैं, आ की मात्रा ई की मात्रा पे खत्म होते हैं समाप्त होते हैं तो विनय पत्रिका इसका उत्तर होगा। अवधि भाषा की नहीं है, बल्कि ब्रज भाषा की रचना है। रामचरितमानस अवधि की है, पद्मावत जायसी की यह रचना ठेठ अवधि है इसकी भाषा। विनय पत्रिका तुलसीदास की है, ब्रज भाषा में है। चंदायन जो है मुल्ला दाऊद की है, अवधि भाषा में है। अगला प्रश्न है, तुलसीकृत कृष्ण काव्य कौन सा है? सब नाम ही कृष्ण गीतावली है तो सबको पता ही होगा। 1942 में कृष्णायन लिखा गया किसके द्वारा? द्वारका प्रसाद मिश्र के द्वारा। कृष्ण काव्य पर आधारित कृष्ण गीतावली है तुलसीदास जी ने जिसे लिखा है। इनमें से कौन सा ग्रंथ तुलसी द्वारा रचित नहीं है? कौन सा ग्रंथ नहीं है तुलसीदास द्वारा रचित? गीतावली तो है ही, दोहावली भी है, विनय पत्रिका भी, रस मंजरी नहीं है। रंग रस मंजरी जो है वो नंददास की रचना है। गीतावली, दोहावली, विनय पत्रिका, रामचरित मानस, कवितावली आदि तुलसीदास द्वारा रचित ग्रंथ हैं। अगला प्रश्न है, राम और सीता के विवाह के अवसर पर किस कवि ने मिथिला की स्त्रियों को गारी गीत गवाया है? सभी को पता है, तुलसीदास ने गवाया है, केशवदास जी ने गवाया है। <clears throat> Keshavdas जी ने राम और सीता के विवाह के अवसर पर मिथिला की स्त्रियों से गारी गीत गवाया है। केशवदास कृत रामचंद्रिका प्रबंध काव्य में, जो कि भगवान श्री राम के चरित्र पर आधारित है, इसमें उनतालीस प्रकाश हैं। रामचंद्रिका के कितने प्रकाश हैं याद रखिएगा, उनतालीस प्रकाश हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? रामचरितमानस है, कवितावली है, गीतावली है, साकेत नहीं है। साकेत मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है। मैथिली शरण गुप्त जी की रचनाएँ और भी हैं जिन्हें पढ़ लिया जाए, याद कर लिया जाए। जयद्रथवध, भारत भारती, पंचवटी, यशोधरा, द्वापर, सिद्धराज, नहुष, जय भारत, झनकार, मेघनाथ वध आदि इनकी रचनाएँ हैं। किन की रचनाएँ हैं? मैथिली शरण गुप्त जी की रचनाएँ हैं। रामचरितमानस, कवितावली और गीतावली गोस्वामी तुलसीदास जी की रचनाएँ हैं। अगला प्रश्न है, स्वामी अग्रदास का संबंध किस भक्ति शाखा से है? स्वामी अग्रदास का संबंध किस भक्ति शाखा से है? राम भक्ति शाखा से है। स्वामी अग्रदास ने अपनी गद्दी जयपुर के पास रेवास के में स्थापित की थी। रसिक संप्रदाय में इन्हें अग्र अली भी कहा जाता है। रसिक संप्रदाय में इन्हें अग्र अली भी कहा जाता है। इनके प्रमुख ग्रंथ हैं हितोपदेश, उपखाना बावणी, ध्यान मंजरी, राम ध्यान मंजरी, कुंडलिया, अष्टयाम और या रामाष्टयाम। यह किसने लिखी थी? यह लिखी थी अग्रदास ने। नाभादास का जो अष्टयाम है उसे अकेला अष्टयाम कहते हैं, लेकिन जो अग्रदास जी का अष्टयाम है उसको रामाष्टयाम भी कहा जाता है। पाँच सौ छत्तीसवां प्रश्न है, भक्ति काल के किस कवि को जातीय कवि कहा गया है? तुलसीदास जी को कहा गया है। किसने कहा है? रामविलास शर्मा ने कहा है। भक्तिकाल की राम काव्य धारा के सर्वप्रमुख भक्त कवि संत शिरोमणि गोस्वामी तुलसीदास हिंदी साहित्य के सर्वाधिक लोकप्रिय कवि हैं। तुलसीदास को भक्तिकाल के जाति कवि की संज्ञा दी जाती है। रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, गीतावली, दोहावली आदि तुलसीदास की प्रमुख रचनाएँ हैं। सूरदास, नंददास कृष्ण भक्ति शाखा के प्रमुख कवि हैं। सूरसागर, सूरसरावली तथा साहित्य लहरी सूरदास की अनेकार्थ मंजरी, रस मंजरी, मान मंजरी, रास पंचाध्यायी, सिद्ध पंचाध्यायी नंददास एवं अष्टयाम नाभादास की रचना है। अगला प्रश्न है, गीतावली है कौन सा काव्य है? मुक्तक काव्य है गीतावली। गीतिका गीति काव्य मुक्तक काव्य है। राम भक्ति शाखा के सर्वाधिक लोक लोकप्रिय भक्त कवि गोस्वामी तुलसीदास ने छोटे बड़े कुल मिलाकर बारह ग्रंथों की रचना की है। गीतावली, रामचरित मानस, दोहावली, कवित्त रामायण, रामाज्ञा प्रश्न विनय पत्रिका तुलसीदास द्वारा रचित बड़े ग्रंथ हैं। समन्वयवादी चेतना और लोकमंगल की विराट भावना से अभिप्रेरित तुलसीदास ने प्रबंध और मुक्तक दोनों काव्य ग्रंथों की रचना की। गीतावली व कवितावली तुलसीदास द्वारा रचित मुक्तक काव्य ग्रंथ है। अगला प्रश्न है, तुलसीदास जी ने भी भ्रमर गीत परंपरा के अंतर्गत भ्रमर गीत की रचना की है, जो कि संकलित है कृष्ण गीतावली में। तुलसीदास जी ने भी भ्रमर गीत परंपरा के अंतर्गत भ्रमर गीत की रचना की है, जो कहाँ पर किस ग्रंथ में संग्रहित है, संकलित है, वह कृष्ण गीतावली में संकलित है। रामचरितमानस, विनय पत्रिका, रामलला नहछू, पार्वती मंगल, जानकी मंगल, निर्भय रामायण, वैराग्य संदीपनी, रामाज्ञा प्रश्न, कवितावली, गीतावली आदि तुलसीदास की अन्य रचनाएँ हैं।
अगला प्रश्न है, गिरा अर्थ जल बीच सम कहियत भिन्न न भिन्न, बंदौ सीता राम पद जिनहि परम प्रिय खिन्न। और उक्त पंक्तियाँ किस कवि की हैं? उक्त पंक्तियाँ तुलसीदास जी की हैं। अन्य पंक्तियाँ किन किन की हैं यह भी पढ़ लिया जाए। केशवदास ने कहा है, केशव केशनी अस्करी बैरही बैरेहु जस न कराही, चंद्रबदनी मृगलोचनी बाबा कही कही जाही। केशवदास ने यह कहा है। अधर मधुरता कठिनता कुछ तीक्ष्णता त्योर, रस कवित्व परिपक्वता जाने रसिक न और। भिखारी दास ने कहा है, अधर मधुरता कठिनता कुछ तीक्ष्णता त्योर, रस कवित्व परिपक्वता जाने रसिक न और। भिखारी दास ने कहा है। ईश्वरदास ने क्या कहा है? एक चित्त हमें चितवे उस जोगी चित जोग, धर्म न जानसी पापी कहिए कौन ते लोग। ईश्वरदास ने कहा है। अगला प्रश्न है, तुलसी की भक्ति किस प्रकार की है? दास्य भाव की है। तुलसी की भक्ति दास्य भाव की है। नौ प्रकार की भक्ति मानी गई है, इसमें नवधा भक्ति कहते हैं, जिसे नवधा भक्ति कहते हैं। यह श्लोक द्रष्टव्य है। श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम दास्यम साख्यमात्मनिवेदनम। अगला प्रश्न है, सचिव वैद गुरु तीन ज्यो प्रिय बोलहि भय आस, राजधर्म तन तीन कर होई बेग ही नास। यह दोहा रामचरित के मानस के किस कांड में है? यह दोहा सुंदरकांड में है। प्रमुख कांड सात कांड हैं: बाल कांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तर कांड। अगला प्रश्न है, तुलसीदास ने रामचरितमानस के किस कांड में कलयुग का वर्णन किया है? तुलसीदास ने रामचरित के उत्तर कांड में कलयुग का वर्णन किया है। यह अवधी भाषा तथा दोहा चौपाई छंद में रचित एक प्रबंध काव्य है। रामचरितमानस में कुल सात कांड हैं: बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तर कांड। सगुन ही अगुण ही नहीं कछु भेदा, इस तथ्य को तुलसीदास ने किसके द्वारा कहलवाया है? किसके द्वारा कहलवाया है? तुलसीदास जी के स्वयं के द्वारा, भरद्वाज के द्वारा, काकभुशुंडी के द्वारा या शिव के द्वारा? यह उन्होंने शिव के द्वारा शिव पार्वती संवाद में कहलवाया है। सगुन ही अगुण ही नहीं कछु भेदा, गावही मुनि पुराण बुध वेदा, अगुण अरूप अलख जग अज जोई, भगत प्रेम बस सगुन सुहोई। अगला प्रश्न है, राम राज्याभिषेक की तैयारी रामचरितमानस के किस कांड में का हिस्सा है? यह अयोध्या कांड का हिस्सा है। अयोध्या कांड में ही वहाँ पर के कई वरदान मांग लेती हैं और उनको वन के लिए भी भेजने का प्रबंध किया जाता है। किनको? राम जी को। तुलसीदास <clears throat> रामचरितमानस के राम राज्याभिषेक की तैयारी का वर्णन अयोध्या कांड में है। अवधी भाषा में लिखा गया ग्रंथ है। सात कांड हैं: बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा, सुंदर लंका उत्तरकांड। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस में अयोध्या कांड में कौन सा संवाद नहीं है? अयोध्या कांड में कौन सा संवाद नहीं है? अयोध्या कांड में कौन कौन सा संवाद नहीं है? शिव पार्वती संवाद नहीं है। इनमें राम भरत संवाद है, सीता राम संवाद है, राम वाल्मीकि संवाद है, लेकिन शिव पार्वती संवाद नहीं है। अयोध्या कांड का प्रथम श्लोक में किसकी स्तुति की गई है? शंकर जी की स्तुति की गई है। अयोध्या कांड को रामचरितमानस का हृदय स्थल भी कहा गया है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है यहाँ से। प्रथम श्लोक में भगवान शंकर जी की स्तुति की गई है अयोध्या कांड में। अगला प्रश्न है, चित्रकूट निवास रामचरितमानस के किस कांड का हिस्सा है? चित्रकूट निवास रामचरितमानस के अयोध्या कांड का हिस्सा है। चित्र जो रामचरितमानस का हृदय स्थल किसे कहा जाता है, अभी फिर से हम पढ़ लेते हैं। अयोध्या कांड को कहा जाता है। भगवान राम सीता लक्ष्मण का चित्रकूट निवास वर्णित है। शेष कांड, अरण्य कांड, बाल और सुंदर तीनों असंगत हैं। अगला प्रश्न है, तुलसीदास की कौन सी रचना ब्रजभाषा में है? ब्रजभाषा में है कवितावली, बाकी की रचनाएँ नहीं हैं, वे अवधि में है। और अगला प्रश्न है, अब लो नसानी अब ना नसे हों तुलसीदास की यह उक्ति उनकी किस रचना से उद्धृत है? यह विनय पत्रिका से उद्धृत है। इनका यह ग्रंथ ब्रजभाषा में रचित है। कवितावली, गीतावली, दोहावली, रामचरितमानस के भी रचनाकार तुलसीदास जी हैं। अगला प्रश्न है, रामचंद्र शुक्ल ने गोस्वामी तुलसीदास जी के द्वारा रचित ग्रंथों की संख्या कितनी मानी है? बारह मानी है। इनके ग्रंथों के नाम निम्नलिखित हैं: रामचरितमानस, गीतावली, दोहावली, कवितावली, विनय पत्रिका, राम बरवै रामायण, पार्वती मंगल, जानकी मंगल, वैराग्य संदीपनी, कृष्ण गीतावली, रामलला नहचू और रामाज्ञा प्रश्नावली। अगला प्रश्न है, राम प्राणचंद्र चौहान का संबंध किस भक्ति शाखा से है? प्राणचंद्र चौहान ने लिखा है राम भक्ति शाखा में हनुमान नाटक, तो इनका जो भक्ति है वो राम भक्ति शाखा है। ज्ञान मार्गी शाखा से कबीरदास हैं, प्रेम मार्गी से जायसी हैं, राम भक्ति से तुलसीदास हैं, कृष्ण भक्ति से सूरदास हैं और स्वसुखी शाखा से जीवाराम जी हैं। स्वसुखी शाखा जरूर याद करिएगा, बाकी तो आपको याद रह जाएगा। गोरख जगायो जोग, भगति भगायो लोक, इस पंक्ति में तुलसीदास का क्या अभिप्राय है? यह इसका उत्तर सी होगा। योगियों की रहस्यभरी वाणियों से जनता की भक्ति भावना दब गई थी।
इसमें कोट के हिसाब से दिया गया है कौन कौन सा सही होगा। इसमें ए और सी सही होगा। नाथ पंथ का हठयोग मार्ग हृदय पक्ष शून्य है, इसका ए और सी इसका उत्तर होगा, अर्थात उत्तर डी होगा। झूठो है झूठो है झूठो सदा जगू, संत कहती जय अति लहा है। ताको सहे सठ संकट कोटिक काढ़त दंत करंत हहा है। जानपनी को गुमान बड़ो, तुलसी के विचार गवार महा है। जानकी जीवनु जान न जान्यो तो जान कहावत जान्यो कहा है। तीसरी पंक्ति में तुलसीदास कहना चाहते हैं कि तीसरी पंक्ति कौन सी है? जानपनी को गुमान बड़ो, तुलसी के विचार गवार महा है। इसका अर्थ क्या कहना चाह रहे हैं तुलसीदास जी? उन्हें अपने ज्ञानी पने का बहुत अभिमान है, नहीं कहना चाह रहे हैं। वे स्वयं महागवार हैं, हाँ ये कहना चाह रहे हैं। और संसार को झूठा कहने वाले महागवार हैं, जानकी के जीवन में अनभिज्ञ लोग गवार हैं नहीं। तो उत्तर पहला भी है सही होगा, दूसरा भी सही होगा। उत्तर हुआ ए और बी। वह उन्हें अपने ज्ञानी पने का बहुत अभिमान है। अगला प्रश्न है, तुलसीदास की प्रमुख रचना है, कौन सी रचना है? सबको पता है कौन सी रचना होनी चाहिए, रामचरितमानस है इनकी रचना। अगला प्रश्न है, कबहू जोग वियोग न जाके, देखा प्रकट बिरहु दुख ताके। उपर्युक्त पंक्तियाँ कहाँ से उद्धृत हैं, रचनाकार कौन है? इसके रचनाकार रामचरितमानस और तुलसीदास हैं। कहाँ से उद्धृत हैं? रामचरितमानस से, और तुलसीदास इसके रचयिता हैं। उपर्युक्त पंक्तियाँ कौन सी? कबहु जोग वियोग न जाके, देख प्रगट बिरहु दुख ताके, रामचरितमानस के अयोध्या कांड से उद्धृत हैं। इसके रचनाकार गोस्वामी तुलसीदास हैं। तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में की है। इस ग्रंथ में सात कांड हैं, बालकांड, अयोध्या कांड, किष्किंधा, अरण्य, किष्किंधा नहीं है, पहले अरण्य कांड है, गलत लिखा है इसमें, यह गलत है। पहले अरण्य कांड है तीसरे नंबर पर, चौथे नंबर पर किष्किंधा कांड है, फिर सुंदर है, लंका उत्तर है। बाल, अयोध्या, अरण्य, किष्किंधा, सुंदर, लंका उत्तर। तो मित्रों, आपको यह कैसा लगा यह वीडियो बताइएगा, अगर यह अच्छा मेहनत लग रही है। कृष्ण काव्य, इस प्रश्न को और पढ़ लेते हैं, फिर कृष्ण काव्य से प्रारंभ करेंगे। भक्तमाल के रचयिता कौन है? नाभादास हैं। नाभादास ने अष्टयाम भी लिखा है। अग्रदास ने क्या लिखा है? राम ध्यान मंजरी लिखा है। सुंदरदास ने सुंदर विलास लिखा है। कृष्णदास ने जुगलमान चरित्र लिखा है। यह याद करिएगा, सुंदरदास का सुंदर विलास तो पूछा कम जाता है, कृष्णदास का जुगलमान चरित्र जरूर पूछा जा सकता है, इसलिए आपको ये याद रखना पड़ेगा।
कैसा लगा ये वीडियो आप बताइएगा। अगर आपको मेहनत सही लग रही है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आगे हम पढ़ते रहेंगे साथ में मिलके, एक दूसरे का ज्ञान बढ़ाते रहेंगे। कोई गलतियाँ हों तो बताइएगा।